इनलों का बड़ा बुरा दिनाने वाला है बिहार में आज नितिस कमारेक बर्थे राट जडी में शामिल हुए ऐसे में हम बात करेंगे हमारे शारत जो हैं बचाओल जी हैं जो की बदवनी से बिधायक हैं इनसे बात करेंगे सर जो कुछ भी हुआ उसमें क्या कुछ कहेंगे बिलकुल तुष्टी करन के निति के तहट आप देखिए कि रोजा रमजान से सुरू हुआ आज मोहर्रम के दिन हुआ है चुकि सिलीपर सेल और आतंकवादी गत्विदियां बिहार में बढ़ गई थी नाई ने कहा कि आप कारवाई किजिए तुष्टी करन निति के तहत ऐसा किये हैं लेकिन इस सब चलने वाला नहीं है बिहार की जंता जाग गई है वो अपना हित अनहित जानती है और इन लोगों का बड़ा बुरा दिन आने वाला है बिल्कुल याद है याद नहीं है और तला के बाद हलाला की है हलाला के बाद पिर सवाल क्या मुख्यमंतरी के पत पर रहेंगे या फिर डेप्टी सीम पर पत रहेंगे सब कारवाई होगा चिंता जांध क्या ऐसी वह नागाबार घुजरा बज सेच जो की आप जो है वह अलग हो a बीजेपी उंसे जाए पूछ जहीं नगाबार तो यहीं गजगा जो भारतिय ओता परती चाहती थी कि यहाँ सिलीपर सिल नहीं बने यहunde यह का करवाई हो वो तुस्टिक निती के तहत ऐसा किये हैं नहीं नहीं है अगा गया जंगल लाज की बात अगल कई लोग कहते हैं कि जंगल लाज फिर आने वाला है कि इस पर अब क्या कहेंगे सॕष्णिक हुगा को सब सीनों ने हमारे साथ बचवश्ण संपना एक समस्वराया है बचौल जो मदवनी से विधायक हैं भाजपा से उन्होंने साब काया कि कहीं न कहीं तुस्टिकरण की राजनिती चल लए है जो कि यह अब इप्तार पार्टी से शुरू हुआ और महरम में खतम हुआ है कहीं न कहीं इप्तार पार्टी में जो नितिस्कुमार सामिल हुए थे आरजडी और राबडी आवास में जो बड़ी इप्तार पार्टी हुई थी उसमें सामिल होने के बाद जो कहीं न कहीं यह माहौल जो है तयार हो रहा था और साबन के अंत होते ही माहौल ऐसा बन गया कि नितिस्कुमार एक बार फिर तक था पलट कर दिये और आरजडी सामि अपने पास रखते हैं क्या वह अपने पास रखेंगे या फिर क्या कुछ तस्वीर होगी वह तो निकल के सामने आएगी लेकिन आरजडी के साथ हाथ मिलाए हैं तो कहीं न कहीं अब इनका एक नया रूख अप्तियार होगा और बीजेपी साब कह रही कि हम लोग अब जो ह